Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट wastewater story. तो बेसिकली वाटर हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस रखता है ये तो हम सबको ही पता है, बट वाटर जो है बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है और वो किस तरीके से वेस्ट होता है और हम उसे प्योरीफाई नहीं करते, उसकी वजह से हमें क्या-क्या फेस करना पड़ता है, हम आज इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो हमें पता है कि वाटर हम डे टू डे लाइफ में for all basic needs use करते हैं। जैसे सुबह उठते ही हम, हमें अगर ब्रश करना है तो हमें वाटर की रिक्वायरमेंट होगी। तो इसी तरीके से अगर मैं बात करूं कि डर्टी वाटर, वेस्ट वाटर क्या होता है, तो वेस्ट वाटर तो वही होता है ना जिसमें बहुत ज़्यादा कचरा हो, यानी कि सोप, सोप हो, लैदर हो, ऑर्गेनिक मटेरियल हो, मेटल्स हो, पॉलिथीन्स हो, जो भी पोल्यूटेड वाटर है उसको हम डर्टी वाटर को ही वेस्ट वाटर बोलते हैं। सो वेस्ट वाटर में लेदर होती है, ब्लैक या ब्राउन कलर का हो जाता है और वो ड्रेन्स में से, शावर्स, टॉयलेट्स, लॉन्ड्रीज, इन सब में से निकलता है और इसी को वेस्ट वाटर बोलते हैं। अब हमारे को तो किसकी ज़रूरत है? क्लीन वाटर की। तो वो क्लीन वाटर जो है उसको हम यूज़ कर सकते हैं ड्रिंकिंग, फार्मिंग, बेदिंग, कुकिंग और फूड के लिए। क्या हम वेस्ट वाटर को यूज़ कर सकते हैं? नहीं। तो ये पूरा वेस्ट वाटर क्या होता है, ये हम रिजेक्ट कर देते हैं और इसी वजह से ये तो वेस्टेड रह जाता है, we can not use it. So अब हमारा जो मेन फोकस रहता है वो इस चीज़ पे रहता है कि कैसे हम वाटर को कंजर्व करें, कैसे हम वेस्ट वाटर जनरेशन को कंट्रोल करें, वेस्ट वाटर कम से कम जनरेट किस तरीके से किया जा सकता है। सो, इसी के लिए twenty second March world water day पर ये डिसाइड हुआ था by United Nations in the General Assembly कि आपको कैसे वाटर को कंजर्व करना है ताकि वेस्ट वाटर का जनरेशन कम से कम हो सके और साफ पानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मिल सके। सो, यही एम था कि हम रिड्यूस करें उन लोगों का नंबर जिनको पानी मिल ही नहीं पाता है। So clean water, which is the basic need for all human beings, should be available to all human beings. और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको साफ पानी नहीं मिल पाता है इस्तेमाल के लिए, और यही स्ट्राइव करने के लिए that water for life is very essential, इसी के लिए जो है यूनाइटेड नेशंस में असेंबली हुई थी।
तो वेस्ट वाटर होता क्या है? अच्छा, हम सबने सुना है सीवेज के बारे में, जो हमारे घरों से जो है ह्यूमन फेसेस, यूरिन, ये सब जो है ये सीवेज पाइप्स के थ्रू कहीं ना कहीं तो जाता है। हम सबको पता है पाइपलाइंस होती है जिनके थ्रू ये जो है किसी एक कॉमन एरिया में जाता है और वहाँ पर जो है इस पे बैक्टीरिया, फंगाई ये सब एक्ट करते हैं और ये ऑर्गेनिक मैटर को जो है डिकम्पोज कर देते हैं। तो जो भी ह्यूमन फेसेस होता है वो ऑर्गेनिक मैटर होता है और वो सीवेज का एक मेन कंपोनेंट होता है। उसके अलावा भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, मेटल्स एटसेट्रा ये सब भी सीवेज को फॉर्म करते हैं। तो अब हम डिटेल में पढ़ते हैं about sewage. So what is sewage, ये तो हमें पता ही है, बट हम थोड़ा सा इसके बारे में और डिटेल में देखते हैं। हम ये देखते हैं कि सीवेज को कैसे ट्रीट किया जा सकता है। सो, अगर हम वाटर को क्लीन कर लें, यानी कि उसमें से जो भी पॉल्यूटेंट्स हैं ये सब हटा दें जिसके पहले कि हम उसे रिवर में डंप करें। जैसे कि हमें पता है बहुत सारे जगहों पे, बहुत सारे विलेजेस में और टाउन्स में प्रॉपर सीवेज डिस्पोजल सिस्टम नहीं है, तो वहाँ पर रिवर्स में ही सीवेज को डायरेक्ट कर दिया जाता है और ये पूरे के पूरे रिवर वाटर को पल्यूट कर देता है। तो अगर हम वाटर बॉडीज़ में डिस्पोज करने से पहले उस वाटर को प्योरीफाई या थोड़ा क्लीन कर सके, इसी को हम सीवेज ट्रीटमेंट बोलते हैं। तो सीवेज तो हमें पता है वेस्ट वाटर होता ही है, और वो कहाँ कहाँ से रिलीज होता है? हर जगह से, हॉस्पिटल्स से, इंडस्ट्रीज से, ऑफिसेस से। तो ये पूरा का पूरा जो वेस्ट वाटर है उसको अगर हम प्योरीफाई कर सके तो वो हम यूज़ में ला सकते हैं और वो वेस्ट नहीं होगा उस केस में। So sewage is liquid waste, most of it is water which is which has dissolved and suspended impurities. तो सीवेज में बहुत सारी चीज़ें होती है, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, सस्पेंडेड होती है पानी के ऊपर। तो पानी में जो बहुत सारी चीज़ें होती है, गंदगी होती है, उसी को ही हम क्या बोलते हैं? सीवेज। इसमें ज़रूरी नहीं है सिर्फ सॉलिड्स हो, इसमें जो है न्यूट्रिएंट्स भी हो सकते हैं, डिसीजेस कॉजिंग माइक्रोब्स भी हो सकते हैं, बैक्टीरिया, फंगाई, कुछ भी जो भी पानी के साथ मिक्स करके पानी को ख़राब कर देता है, और इसी को हम वेस्ट वाटर बोलते हैं।
सो, हमें पता है सीवेज किस किस चीज़ से बना हुआ है। यहाँ पर आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, दिस इज़ वेस्ट वाटर। पानी के ऊपर कितनी सारी चीज़ें सस्पेंडेड है, इसने इस पानी को वेस्ट वाटर में कन्वर्ट कर दिया है। तो अब हम थोड़ा सा कैटेगराइजेशन करते हैं कि सीवेज में एक्चुअली होता क्या क्या है। एक तो हम पढ़ चुके हैं उसमें ऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़ होती है, जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट, अ, जो मेन कंपोनेंट है वो है ह्यूमन फेसेस, फिर animal waste, pesticides, herbicides, fruits and vegetable waste etcetera. Then inorganic impurities जो हमारे फर्टिलाइजर्स होते हैं उनमें जो होते हैं नाइट्रेट्स, फॉस्फेट्स, वो भी सीवेज अगर पानी में डिजोल्व हो जाए तो वो भी वेस्ट वाटर को रिजल्ट करते हैं। न्यूट्रिएंट्स, बैक्टीरिया, माइक्रोब्स जो डिसीज कॉज करते हैं वो सब भी वाटर, अ, जो है वेस्ट वाटर में पनपते हैं। So all these make what convert water into waste water. तो आई होप वेस्ट वाटर का क्या कॉन्सेप्ट है आपको समझ में आ गया होगा। सो अगेन एक शॉर्ट उसमें मैं आपको बताना चाहूँगी about sewage. Sewage has water maximum and it has 0.1% solids. अब उस सॉलिड्स में क्या क्या होता है, हमने अभी अभी पढ़ा ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक में प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और इनऑर्गेनिक में ग्रिट्स, सॉल्ट्स, मेटल्स। तो ये हम ऑलरेडी पूरा का पूरा पढ़ चुके हैं कि सीवेज जो है वो होता है waste water with some solid impurities suspended in it. और वो इम्प्योरिटीज़ क्या क्या होती है वो यहाँ आप देख सकते हैं, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक इम्प्योरिटीज़। तो आई होप आपको वेस्ट वाटर टर्म का मतलब समझ में आ गया हो और सीवेज टर्म का मतलब समझ में आ गया हो। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे how to treat this waste water and convert it into usable water. तो इसी के लिए हम यूज़ करेंगे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट। तो वो हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट wastewater story. ये Class 7 Science का टॉपिक है। तो इसके पहले वाली वीडियो में हमने वेस्ट वाटर के बारे में पढ़ा था। What is waste water? Waste water is that brown, black, dirty water which is released from hospitals, industries, domestic waste, homes, industries etcetera. तो वो वेस्ट वाटर जो है वो, वो गंदा पानी होता है जिसको कि डंप कर दिया जाता है रिवर्स में और उनको भी पल्यूट कर दिया जाता है। एक बहुत ही, अ, बड़ा सा कचरे का ढेर अगर आप देखें, उसमें जब आप पानी भी देखें तो वो पानी उस कचरे के साथ मिक्स होके ख़राब हो चुका है, इसीलिए उसको हम वेस्ट वाटर बोल देते हैं, क्योंकि अब हम उसे किसी भी काम के लिए यूज़ नहीं कर पाएंगे।
सो, ये हुआ वेस्ट वाटर। अब कैसे इस वेस्ट वाटर को हम ऐसे पानी में कन्वर्ट करें कि हम उसे यूज़फुल बना सकें और उसको हमें ऐसे गंदे तरीके से ही डंप ना करना पड़े रिवर्स में। तो कुछ ये जो वेस्ट वाटर है इसको अगर हम ट्रीट कर दें, इसमें कुछ ट्रीटमेंट कर दें, कुछ ऐसा कर दें कि इसको साफ़ कर दें ताकि फिर इसको रिवर्स में डंप करें, ताकि रिवर्स भी पल्यूटेड ना हो और ये पानी किसी ना किसी इस्तेमाल में हम इसको ले सकें। तो उसी के लिए हम आज पढ़ेंगे about waste water treatment plant. तो कैसे उसको ट्रीट करना है, कि उसको कैसे क्लीन करना है कि ताकि फिर उसको यूज़ में लाया जा सके, वो एकदम वेस्ट ना रह जाए। क्योंकि अगर वो वेस्ट रह जाएगा तो हमें पता है क्या होगा उसमें, आ, मच्छर और ये सब जो है वो वहाँ पर जाएंगे और हमारे को बहुत सारे डिसीज़ेस स्प्रेड करेंगे। So in order to avoid that हम वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से वेस्ट वाटर को ट्रीट करते हैं, क्लीन करते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे। जो सबसे पहला काम है जो उसमें वेस्ट वाटर में जो पॉलीथिन, पैकेट्स और सॉलिड्स जो बड़े-बड़े जो रिमूव इजीली हो सकते हैं उनको रिमूव करना होता है और इसके लिए हम यूज़ करते हैं बार स्क्रीन्स। तो यहाँ आप बार स्क्रीन्स देख सकते हैं, इसके थ्रू क्या होगा, सिर्फ पानी पानी नीचे से बह जाएगा और वो जो सारे सॉलिड्स वाले सब्सटेंसेस हैं इसमें अटक जाएंगे, यहीं रुक जाएंगे। तो जो सबसे पहला यूज़ है वेस्ट वाटर का, उसमें हम यूज़ करते हैं बार स्क्रीन्स और बार स्क्रीन से ये सारी चीज़ें जो है रिमूव हो जाएंगी। Can, sticks, rags, plastic packets, napkins, ये सब इसमें से जो है रिमूव हो जाएंगे। अब नेक्स्ट चीज़ क्या होगी, नेक्स्ट प्रोसेस, ये जो ये वाला पानी है जिसको हमने, जिसमें से सारी ये सॉलिड वेस्ट्स वगैरह हमने पॉलिथीन, कैंस ये सब रिमूव कर दिया है यूजिंग बार स्क्रीन्स। अब नेक्स्ट होगा कि हम उस पानी को जो है sand and grit removal tank में डालेंगे। यानी कि अगर मेरा जो पानी फ्लो कर रहा है बहुत फास्ट स्पीड से फ्लो कर रहा है, अगर मैंने उसकी स्पीड को स्लो कर दिया तो क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें जो है वो पीछे ही रह जाएंगी और ये जो साफ़ पानी है वो आगे फ्लो कर जाएगा। तो इसको हम sand and grit removal tank में डालेंगे। यहाँ पर स्पीड पानी की कम की जाएगी जिसकी की वजह से जो है सैंड, ग्रिट, पेबल्स जो भी इसमें पत्थर वगैरह होते हैं वो रुक जाएंगे और बाकी का जो क्लीन थोड़ा वाटर है वो आगे बह जाएगा। सो, यहाँ पर हमारा मेन चीज़ ये है कि जो इनकमिंग वाटर की स्पीड है वेस्ट वाटर की, उसको हम डिक्रीज़ कर देते हैं। तो आपको यहाँ याद रखना है, we have to decrease the speed of waste water. अब इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट आएगा that is अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, तो ये जो वेस्ट वाटर हमारे पास आया है, जो जिसको हमने थोड़ा सा क्लीन कर दिया है, अब हम उसको एक स्लोप के थ्रू पास करेंगे। अब स्लोप के थ्रू जब हम पास करेंगे तो पानी पानी आगे रह जाएगा और काफ़ी सारे जो आपके सॉलिड मटेरियल्स हैं लाइक सॉलिड फेसेस, ये सब जो है ये सेटल हो जाएंगे और आगे जो बह जाएगा वो क्या बह जाएगा, वाटर। तो हमने क्या क्या स्टेप्स किए, सबसे पहले हमने बार स्क्रीन्स यूज़ करी और उसके बाद हमने पानी की स्पीड को स्लो किया ताकि सैंड, पेबल्स, पत्थर ये सब जो है रुक जाए। फिर अब हमने क्या किया है, हम उसको एक स्लोप के थ्रू फॉल करा रहे हैं ताकि जो सॉलिड, अम, अ, वेस्ट्स हैं वो रह जाए, रुक जाए और बाकी का पानी जो है वो आ जाए। अब वो जो सॉलिड वेस्ट वगैरह रुके हुए हैं उनको हम यूज़ करते हैं, उनको जो है हम रिमूव कर लेंगे यूजिंग अ स्क्रेपर। तो यहाँ पर हम स्क्रेपर यूज़ करेंगे और उसके अलावा जो हम यूज़ करते हैं वो होता है स्किमर। तो जो भी चीज़ें नीचे ठहर गई हैं उनको रिमूव करेंगे यूजिंग अ स्क्रेपर, और जो भी चीज़ फ्लोट कर रही है जैसे कि ऑयल, आपका, अ, डस्ट या सा-, ऐसे पार्टिकल्स जो कि फ्लोट करते हैं, ग्रीस, जो भी चिकनी चिकनी चीज़ें होती है जो फ्लोट करती है, सा-, आपकी ग्रीस हो गई, आपके ऑयल्स हो गए, केरोसिन, कुछ भी इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो सब फ्लोट करेंगी। उनको हम कैसे हटाएंगे जो फ्लोट करें, यूजिंग अ स्किमर। तो यहाँ पर जो है हमने स्क्रेपर और स-, स्किमर को यूज़ किया। अगर स्क्रेपर को यूज़ किया है to remove the solid waste, तो जो हमारे को मिला है उसको हम स्लज कहते हैं। अब स्लज में से मैंने स्किमर की मदद से ऑयल और ग्रीस हटा दिया, तो जो अब मुझे पानी मिला है उसको मैं कहती हूँ क्लैरिफाइड वाटर। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर यही सारे प्रोसेसेस हो रहे हैं, जैसे कि स्किमिंग जिसे हम कहते हैं यूजिंग अ स्किमर और स्क्रेपिंग यूजिंग अ स्क्रेपर। तो ये एक वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का एक्चुअल डायग्राम है कि एक्चुअली जो ये जहाँ पर ये मौजूद है ये एक्चुअल डायग्राम है कि इस तरीके से क्लीनिंग की जाती है वेस्ट वाटर की, और ये एक ट्रीटमेंट प्लांट है। तो I hope अभी तक का प्रोसेस आपको समझ में आया। अब जो हमें वाटर मिला है वो क्लैरिफाइड वाटर है, बिल्कुल सही बात, बट ये जो क्लैरिफाइड वाटर है इस क्लैरिफाइड वाटर को आगे भी और क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है क्योंकि अभी भी इसमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और थोड़े से और वेस्ट्स मौजूद हैं। तो ये जो स्लज है हमने इसको ट्रांसफ़र किया एक सेपरेट टैंक में जहाँ पे इसको डिकम्पोज किया एनारोबिक बैक्टीरिया ने। तो जो स्लज था हमने उसको एक दूसरे टैंक में ट्रांसफ़र क्यों किया? इसलिए किया क्योंकि यहाँ से हमें बायोगैस मिलेगी। अब यहाँ पे क्या होगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा, यानी कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो स्लज पे अटैक करेंगे और उसे डिकम्पोज करेंगे और उसकी वजह से क्या होगा, बायोगैस मिलेगी। और वो बायोगैस को हम बहुत सारे यूजेस में ला सकते हैं, उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करा सकते हैं एंड सो ऑन।
तो बायोगैस जो प्रोड्यूस होगी उसको आप प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में यूज़ कर सकते हो। तो ये तो हमने बात कर ली एन एरोबिक बैक्टीरिया से डिकम्पोजिशन की। अब जो मेरे पास क्लैरिफाइड वाटर था उसमें भी तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, उसमें मेरे को एरोबिक डिकम्पोजिशन कराना है, तो मैं उसमें बहुत सारी एयर डाल दूंगी और उस वेस्ट वाटर को जो कि क्लैरिफाइड वाटर में कन्वर्ट हो गया था, अब मैं उसमें उसे एरिएटेड कर दूंगी, उसमें बहुत सारी एयर पंप इन करूंगी। तो अगर मैंने एयर पंप करी क्लैरिफाइड वाटर में तो एरोबिक बैक्टीरिया अब ग्रो कर पाएंगे, और एरोबिक बैक्टीरिया ग्रो करेंगे तो वो क्या करेंगे, वाटर का सारा जो ऑर्गेनिक कंटेंट है उस पर अटैक करेंगे और उसे डिकम्पोज कर देंगे। सो, जो भी human waste, food waste, unwanted matter है, वो जो भी क्लैरिफाइड वाटर में अभी भी बचा है उस सबको एरोबिक बैक्टीरिया क्या करेंगे, कंज्यूम और डिकम्पोज कर देंगे। उसके काफ़ी घंटों के बाद ये सस्पेंडेड माइक्रोब्स जो है वो सेटल हो जाएंगे टैंक में, बॉटम में, और इसको हम बोलते हैं एक्टिवेटेड स्लज। तो अब ये एक्टिवेटेड स्लज जो है ये बन जाएगा। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट हमें क्या करना होगा। इसके पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगी, ये भी एक waste water treatment plant on a large scale उसकी पिक्चर है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये वाटर मुझे क्लैरिफाइड वाटर की एक झलकी दे रहा है, क्योंकि ये वाटर जो है ऑलमोस्ट प्योरीफाइड है एक तरीके से, तभी हम इसको क्या बोल रहे हैं, क्लैरिफाइड वाटर। तो अब एक्टिवेटेड स्लज जो हमारे पास है, जो बॉटम पे सेटल हो गया, उसमें थोड़ी सी ही चीज़ें अभी बची थी, बाकी पूरा तो पानी ही था जो कि हम ऑलरेडी उसे क्लैरिफाई कर चुके हैं। तो 97% इसमें क्या होता है, वाटर ही होता है। और इस वाटर को आप अब रिमूव कर लीजिए यूजिंग ड्राइंग बेड्स या फिर मशीन्स, और नीचे जो आपके पास रह गया है वो स्लज है और उसको भी आप ड्राई कर चुके हैं। और ये ड्राइंग मशीन की मदद से आपने किया है या फिर ड्राइंग बेड्स जैसे हम सैंड बिछा दें तो वो भी अब्जॉर्ब कर लेती है वाटर, तो इस तरीके से हमने उसे यूज़ किया है। तो क्या होगा, अब जो पानी है वो हमने अलग कर दिया और जो थोड़ा बहुत ड्राइड हमारे पास मैटर बचा है, जो एक्टिवेटेड स्लज था वो ड्राई हो चुका है, और वो ड्राइड स्लज को हम कैसे यूज़ करेंगे, मैन्योर की तरह यूज़ करेंगे। और वो मैन्योर को जब हम सॉइल के ऊपर स्प्रेड करेंगे तो वो सॉइल की फर्टिलिटी को इन्हांस करेगा, उसके न्यूट्रिएंट्स को रिप्लेनिश कर देगा। तो ये न्यूट्रिएंट्स ऑफ सॉइल को बढ़ाएगा। और ये जो ट्रीटेड वाटर है, जो क्लैरिफाइड वाटर को हमने फर्दर एक्टिवेटेड स्लज में कन्वर्ट करने के बाद फिर स्लज को ड्राई करके रिमूव किया, तो जो वाटर मिला मुझे that is nothing but that water which has now been treated. अब ये वेस्ट वाटर नहीं कहलाएगा और अब मैं इस वाटर को रिवर्स या लेक्स में डंप कर सकती हूँ, तो वो उन्हें पॉल्यूट भी नहीं करेगा और यूज़ में भी आ पाएगा।
सो, इसको जो है अब आप रिवर या सी में डाल सकते हो क्योंकि इसमें बहुत ही लो लेवल ऑफ वेस्ट्स होंगे। तो that is why it is now not categorized as waste water, so it is treated water. तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है कि हम इसे सीज या लेक्स में डंप कर सकते हैं, इस टाइप के वाटर को जिसको हमने ट्रीटमेंट दिया है। So this is all about waste water treatment plant. I am sure आपको वेरियस स्टेजेस समझ में आ गई होंगी। अब हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर को आगे पढ़ेंगे और human beings, as human beings what can, what role can we play in our society so that we can conserve water and maintain sanitation, ये हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then, thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट wastewater story. ये चैप्टर जो है इसके बारे में हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। हमने सीवेज के बारे में पढ़ा है, वेस्ट वाटर के बारे में पढ़ा है, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के बारे में पढ़ा है और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि वी एज सिटीजन्स हमारा क्या रोल है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हमारा सबसे इम्पोर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि जो भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं हम अपने यूसेज को लिमिटेड करें, यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट क्रिएट ना करें बल्कि कम से कम वेस्ट क्रिएट करें, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा वेस्ट क्रिएट करेंगे तो उस वेस्ट को डिकम्पोज होने में उतना ही टाइम लगेगा और वो एनवायरनमेंट को पल्यूट भी कर सकता है। तो इसीलिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमें वेस्ट जो है उसको अपने जो आ, हमारे जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से जो वेस्ट जनरेट हो रहे हैं उनको हमें लिमिटेड करना चाहिए। दूसरी चीज़, we should not litter everywhere. हमें कहीं भी कचरा फेंकना नहीं चाहिए, हमें उसे सिर्फ डस्टबिन में ही फेंकना चाहिए। तो आई थिंक ये दोनों चीज़ें आपकी बहुत मदद करेंगी to help to keep cleanliness. So how will you become an active citizen? You can limit the type of waste and quantity of waste and open drains को जो है अगर कहीं पे भी आपको ओपन ड्रेन्स दिखे उन्हें कवर कराने के लिए इंसिस्ट कीजिए, क्योंकि आपको पता है अगर उसमें मॉस्किटोज ब्रीड करेंगे तो आपको ही डिसीज होने के चांसेस रहेंगे। तो जहाँ पे भी ओपन ड्रेन्स है आपको उस तरीके से इन्हें क्लोज करा देना चाहिए। और अगर नेबरहुड में कहीं है तो आपको अपने नेबर्स को कन्विंस करना चाहिए टू बी कंसिडरेट इनफ, ताकि वो हेल्थ और हाइजीन को कंसिडर करें और इस तरीके से ओपन ड्रेन्स और डर्टी नेबरहुड को जो है हमें क्रिटिसाइज करना चाहिए। तो ये कुछ मेथड्स है which will help you to become an active citizen and maintain cleanliness. तो आइए अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं।
About some better housekeeping practices. ये हाउसकीपिंग प्रैक्टिसेस आप खुद भी कर सकते हैं और I am sure आपकी मदर को आपने करते हुए देखा भी होगा। तो सबसे पहली चीज़ तो जो भी ऐसा सॉलिड वेस्ट है उसे कभी भी हमें कचरे को नाली में नहीं फेंकना चाहिए, हमें उसे हमेशा कहाँ फेंकना चाहिए? डस्टबिन में। अगर मैं बात करूँ ऑयल जो कुकिंग के लिए यूज़ होता है, ऑयल या घी या इन सब को कंटेनिंग आइटम्स, उसको जो है हमें कभी भी जो है ड्रेन में नहीं डालना चाहिए, उसे भी हमें डस्टबिन में ही डिस्पोज ऑफ करना चाहिए। क्यों? I am sure मैं आपको बताना चाहूँगी कि उसके पहले यहाँ हम देख सकते हैं कि यहाँ पर डिफरेंट टाइप ऑफ वेस्ट के लिए डिफरेंट कलर्ड डस्टबिन्स हैं। सॉलिड वेस्ट के लिए अलग, लिक्विड्स के लिए अलग, प्लास्टिक्स के लिए अलग एंड सो ऑन। तो अगर मैं कुकिंग ऑयल और फैट को ड्रेन में डालूंगी तो क्या होगा? They will block the pipes. जो भी पाइप्स होते हैं उनको वो ब्लॉक कर देंगे, वाटर क्लॉगिंग हो जाएगी, वाटर पास ही नहीं कर पाएगा। अगेन अगर मैं बोलूँ कि अगर मैं इनको डाल दूँ कहीं ग्राउंड में या सॉइल के ऊपर, तो सॉइल जो है वो वाटर को अब्जॉर्ब करके अपने थ्रू फिल्टर ही नहीं कर पाएगा। तो again it clogs the soil pores and therefore they should be thrown in dustbin only. So ये बेटर हाउसकीपिंग प्रैक्टिसेस जो है ये आपको डेफिनेटली uh, अडॉप्ट करनी चाहिए। अब जैसे पेंट्स वगैरह ये सारे जो वेस्ट्स हैं, अगर इनको आपको डिस्पोज ऑफ करना है, आपने घर पेंट कराया बट कुछ पेंट एक्स्ट्रा बच गया, if you want to dispose that off, अगर आप उसे वो पानी में डिस्पोज कर देंगे तो वो पानी के जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको किल कर देगा। और वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारे लिए इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि वो तो हमारी हेल्प करते हैं इन डिकम्पोजिंग द वेस्ट्स। तो that is why आपको अगर पेंट्स, सॉल्वेंट्स, इंसेक्टिसाइड्स, ऑयल्स इन सबको फेंकना है तो आपको उनको सेपरेटली डस्टबिन में फेंकना चाहिए, otherwise they may kill the microbes that purify water. उसके अलावा हमारे घर में जो सॉलिड वेस्ट जनरेट होता है, जैसे कि हो गई चाय पत्ती, कुछ पॉलिथीन बैग्स, कोई खाना जो लेफ्ट ओवर फूड है जो ख़राब हो गया है, अगर हमें उन सबको भी फेंकना है तो हमें उन सबको ऑफ कोर्स हमारे घर में अलग से डस्टबिन्स में उन्हें हमें डिस्पोज करना चाहिए, ना कि हमें उसे, अगर वो लिक्विड है तो हमें उसे ऐसा नहीं करना है कि हमें उसे कहीं पे भी ड्रेन में डाल देना, अदरवाइज वो चोक कर देगा और वाटर क्लॉगिंग हो जाएगी। So you should uh, dispose the solid food remains etc always in the dustbin, otherwise they will choke, they will choke the drains and अगर वो ड्रेन्स को चोक कर देंगे, वहाँ ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाएगी, तो डिग्रेडेशन प्रोसेस जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स करते हैं वो वो नहीं कर पाएंगे। तो these are some housekeeping practices जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगी in order to maintain a clean environment. और क्लीन क्लीनलीनेस जो है, हाइजीन जो है, वो हमारे खुद के लिए ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारे आसपास गंदगी होगी तो वहाँ से हमें air borne, water borne diseases होने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। तो ये क्लीनलीनेस को मेंटेन करना ही कहलाता है सैनिटेशन एंड हाइजीन। तो अब हम पढ़ेंगे कि सैनिटेशन अगर हम मेंटेन नहीं करेंगे तो हमें उसका क्या परिणाम भुगतना होगा। And of course all of you know that is disease. अगर आसपास हमने क्लीनलीनेस का ध्यान नहीं रखा तो डेफिनेटली डिसीज़ का ही चांस होगा। तो अगर हम बात करें सैनिटेशन की, अगर सैनिटेशन पुअर है, कंटेमिनेटेड है ड्रिंकिंग वाटर, हम सबको पता है कि पानी से अगर हम साफ पानी नहीं पिएंगे और गंदा पानी पिएंगे तो बहुत सारे डिसीजेस हो सकते हैं। तभी हम डिफरेंट टाइप के आरओ और प्यूरीफायर अपने घर में लगाते हैं ताकि जो हम पानी पी रहे हैं वो एकदम क्लीन और प्योर हो, क्योंकि बहुत सारी डिसीजेस जो है वो इम्प्योर वाटर पीने से वाटर बॉर्न डिसीजेस हो जाती हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि कंटामिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर नहीं होना चाहिए और उसी के लिए हमको कुछ क्लीनलीनेस के मेजर्स लेने पड़ेंगे। तो अगर मैं बात करूं, आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं मॉर्निंग टाइम में विलेजेस वगैरह में, when they go out and excrete near the railway tracks और near the river beds, so इस वजह से क्या होगा, बहुत सारा जो ऑर्गेनिक मैटर है और फेसेस है वो वाटर के साथ मिक्स होकर के वाटर को पोल्यूट कर देगा, और वहाँ पर अगर मॉस्किटोज या फ्लाइज आएंगी और कुछ ब्रीड करेंगी और फिर वो हमारे फूड पे आकर बैठेंगी, तो इससे क्या होगा, हमारा फूड भी कंटामिनेट हो जाएगा और हमें डिसीजेस हो जाएंगे। तो अगर ये सैनिटेशन का ध्यान घर में और पब्लिक प्लेसेस पे नहीं रखा गया तो एक साथ एपिडेमिक्स ब्रेकआउट कर जाएगा, यानी कोई भी एक पर्टिकुलर डिसीज बहुत सारे लोगों को एक साथ होना, ये ऐसी कंडीशन आ जाएगी अगर पब्लिक प्लेसेस में सैनिटेशन का ध्यान नहीं रखा गया, क्योंकि पब्लिक प्लेसेस इटसेल्फ मीन कि वहाँ बहुत सारे, there are large number of people over there. So you need to know that untreated human excreta, जो कि uh, काफ़ी लोग जो है वो ओपन में या रिवर बेड्स के पास जाकर एक्सक्रीट करते हैं, तो अनट्रीटेड ह्यूमन वेस्ट क्या करेगा, वो वाटर को भी पोल्यूट करेगा और सॉइल को भी पोल्यूट करेगा। तो अगर वाटर पोल्यूट हो जाएगा सॉइल पोल्यूट हो गया तो तो ग्राउंड वाटर भी पोल्यूट हो जाएगा। ग्राउंड वाटर को तो हम यूज़ करते हैं और वाटर जो हम यूज़ करते हैं अगर वो पोल्यूटेड होगा तो इससे हमें अगेन डिसीजेस का बहुत ज़्यादा खतरा होगा। So that is why surface water and ground water would get polluted and there might be many diseases which include typhoid, polio, hepatitis, dysentery. तो ये सारे डिसीजेस होने के हमें वाटर बॉर्न डिसीजेस होने के हमें चांसेस होंगे। So that is why you should adopt sanitation and sanitation means कि क्लीनलीनेस और क्लीन हैबिट्स हो, ऐसी हैबिट्स होनी चाहिए जो क्लीनलीनेस हो जिनमें, ताकि वो हमें डिसीजेस से बचा सके। तो I hope what is sanitation and how it is related to disease ये आपको समझ में आ गया होगा। तो uh, कुछ जगहों पे आपने आई एम श्योर uh, कभी आप अगर कोई फिल्म इंडस्ट्री गए हो या कुछ ऐसी uh, और भी जगहें होती हैं सपोज जहाँ पर आपने देखा होगा कि वॉशरूम्स आर वेरी थिन, बहुत ही छोटे से वॉशरूम्स होते हैं और वहाँ पर जो है कोई भी प्रॉपर पाइप्स वाला सिस्टम नहीं होता है। जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हो, ये जो वॉशरूम्स हैं, ये टॉयलेट्स हैं, पब्लिक टॉयलेट्स हैं, ये जो है यहाँ पर कोई भी कहीं से भी पाइपलाइन या कुछ भी कनेक्टेड नहीं है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो इनको क्या बोलते हैं, ये क्यों है यहाँ पर, इनको हम बोलते हैं केमिकल टॉयलेट्स। इनमें होता क्या है कि जो भी आपका एक्सक्रीटा होता है, वेस्ट होते हैं, वो डायरेक्टली एक बायोगैस प्लांट में चले जाते हैं और वहाँ पर उन उनसे जो है बायोगैस प्रोड्यूस होती है और वो फर्दर यूज़ में आती है। तो इस तरीके से अगर हम बात करें ओपन में जो है ये सारे प्रोसेसेस अगर हम कैरी आउट करें तो वहाँ डिसीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स आ सकते हैं। बट अगर इस तरीके से इस तरीके से पब्लिक प्लेसेस में ऐसे वॉशरूम्स क्रिएट किए जाए, chemical toilet, septic tanks use किए जाए, तो उनसे जो है सैनिटेशन की केयर की जा सकती है और प्रॉपर सैनिटेशन प्रोवाइड किया जा सकता है। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, जो भी वेस्ट है वो डायरेक्टली जो है इन कंपोस्ट पिट्स में या फिर टैंक्स में डिस्पोज ऑफ किया जाता है और यहाँ पर उन पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एक्ट करके उन्हें डिकम्पोज कर देते हैं। अगर मैं इस इस, इस जगह पर फिर से मिट्टी डाल दूँ तो क्या होगा, उस पर कोई भी ऐसे ऑर्गेनिजम्स और डिसीज़ कैरिंग माइक्रोब्स नहीं आ पाएंगे, तो उसकी वजह से जो है we will be protected from diseases. So sanitation के लिए on site sewage disposal systems होने चाहिए, जिनके कि एग्जाम्पल्स अभी अभी हमने देखे।
उसके अलावा ऑन साइट डिस्पोजल टेक्नोलॉजी क्या होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर क्या होगा, जो एक्सक्रीटा है वो डायरेक्टली जो है कवर्ड ड्रेन्स में जाएगा, जो कि बायोगैस प्लांट्स में होंगे और वहाँ से उनसे बायोगैस बन जाएगी। So these are alternate arrangements for sewage disposal. So I hope ये जो आजकल की मॉडर्न चीज़ें हो रही है, ये ये टर्म्स आपको समझ में आ गए होंगे और ये कैसे हेल्पफुल हैं वो भी समझ में आ गया होगा। They prevent us to excrete in the open. So next, sanitation at public places. So public places में क्या, जैसे कि अभी अभी हमने पढ़ा था स्वच्छ भारत अभियान हुआ था, तो स्वच्छ भारत अभियान में क्या हुआ that every human being is trying कि जो आसपास उनके एरिया है उनका जो है वो क्लीन रहे, क्लीनलीनेस रहे, सैनिटेशन हर जगह हो for human beings and cleanliness also should be there. तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि सब लोग जो नगर निगम के होते हैं वो कचरा कलेक्ट करते हैं, उन्हें सेपरेटली ले जाते हैं, फिर उन्हें एक ऐसे एरिया में डंप करते हैं जहाँ लैंडफिल्स बना सकते हैं, या फिर उसे प्रॉपर डिकम्पोज कराने के लिए वहाँ पर उसे वो जो है थ्रो कर देते हैं या डंप कर देते हैं। तो इस तरीके से अगर अगर हम क्लीनलीनेस मेंटेन करेंगे तो क्या होगा, कहीं पे भी वाटर स्टैग्नेंट वाटर नहीं होगा, वेस्ट वाटर नहीं होगा, जिसमें जो है कोई भी डिसीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स ब्रीड नहीं करेंगे, तो हम खुद ही एयरबॉर्न और वाटर बॉर्न डिसीजेस से बच जाएंगे। तो एयर, वाटर जो है ये दोनों बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए, और अगर वो प्योरीफाइड हों तो उसकी वजह से बहुत सारे डिसीजेस जो है उनके चांसेस कम हो जाते हैं। So all of us should contribute in maintaining sanitation at public places. हमें कहीं भी कचरा नहीं फेंकना चाहिए, डस्टबिन में ही कचरा फेंकना चाहिए, और अगर डस्टबिन नहीं है तो कचरे को हमें अपने पास ही रखना चाहिए और ऐसी जगह पे फेंकना चाहिए जहाँ डस्टबिन हो। तो अगर हम आप इनमें से कुछ मेजर्स अडॉप्ट कर लें अपनी लाइफस्टाइल में, तो I am sure आप एक बेटर क्लीन एनवायरनमेंट और एक बेटर क्लीन सोसाइटी में अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएंगे। तो I hope ये चैप्टर आपको क्लियर है, waste water story. In our next video हम इस चैप्टर के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। Thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे अबाउट Wastewater Story, इस चैप्टर के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के बारे में। ये Class 7 Science का टॉपिक है और हमने इसके बारे में पढ़ा है ऑलरेडी इन डिटेल। अगर आपने इस चैप्टर की वीडियोस नहीं देखी है तो वो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर देख सकते हैं और वहाँ से आप क्लास फोर्थ टू ट्वेल्थ के सारे नोट्स सभी सब्जेक्ट्स के डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं इस चैप्टर के कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस को। Fill in the blanks.
Cleaning of water is a process of removing, जब भी हम वाटर को क्लीन करते हैं तो हम उसमें से पॉल्यूटेंट्स हटा देते हैं। जो भी पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि वाटर को या एयर को, जब जैसे वाटर की बात करें तो वाटर को पॉल्यूट कर सकते हैं, हम उनको वहाँ से रिमूव कर देते हैं। Waste water released by houses is called, जो भी वेस्ट वाटर हाउस से रिलीज होता है उसको हम सीवेज बोलते हैं, क्योंकि sewage is nothing but most of the liquid wastes which contain suspended solid impurities. Dried dash is used as a manure. तो जो स्लज होता है उसको जब ड्राई कर देते हैं तो that is used as a manure. तो स्लज uh, क्या होता है ये हम इसी चैप्टर uh, में क्वेश्चन नंबर फोर में पढ़ेंगे इसी वीडियो में। ड्रेन्स गेट ब्लॉक्ड बाय, तो ड्रेन्स किस किस चीज़ से ब्लॉक हो सकते हैं? बाय सम किचन वेस्ट्स जो डोमेस्टिक वेस्ट भी कहलाती हैं, और by some chemicals. So drains can get blocked by oils and fats और by uh, uh, solid waste like polythene और टी लीव्स। अगर उनको ड्रेन, अगर हमने उनको ड्रेन uh, में uh, मतलब अगर हमने उनको ऐसे डिस्पोज कर दिया, डस्टबिन में डिस्पोज नहीं किया, तो वो ड्रेन्स को क्लॉग कर देंगी। तो I think this is clear to you. What is sewage? Explain why is it harmful to discharge untreated sewage into rivers or seas. तो sewage is nothing but the liquid waste, जो भी डोमेस्टिक, इंडस्ट्रियल, आपके एग्रीकल्चरल, इन सब जगहों से जो भी लिक्विड वेस्ट आता है उनको ही हम सीवेज बोलते हैं। और सीवेज में होता क्या है, मैक्सिमम वाटर होता है और उसके अलावा कुछ भी suspended impurity, suspended solid, spaces, oils कुछ भी हो सकता है, बट मैक्सिमम वाटर होता है। That is why I am saying liquid waste. Explain why is it harmful to discharge it. अगर हम इनको डिस्चार्ज कर देंगे वाटर बॉडीज़ में तो क्या होगा, वाटर बॉडीज़ में अगर ये चले गए तो वहाँ पर इन पे कोई भी आ, जो है ये वाटर बॉडीज़ को फर्स्ट ऑफ ऑल पोल्यूट कर देंगे, और वाटर बॉडीज़ को पोल्यूट कर दिया, कंटेमिनेट कर दिया, और वही वाटर अगर हम कंज्यूम करेंगे तो it will cause water borne diseases like meningitis, cholera, dysentery etcetera in our body. So that is why it is harmful to discharge the untreated sewage into rivers or seas. Why should oils and fats not be released in the drain? तो अगर ऑयल और फैट को डस्टबिन में नहीं डाला और ड्रेन में डाल दिया तो क्या होगा, जो पाइप्स हैं वो जो है हार्डन हो जाएंगे और क्लॉग हो जाएंगे, वो जो है उससे पानी, वाटर क्लॉगिंग हो जाएगी, पानी पास ही नहीं कर पाएगा, वो चोक हो जाएंगे। So it will affect the pipes. Moreover अगर मैं बात करूं, अगर ये वाटर सॉइल के ऊपर जाए तो सॉइल के पोर्स को भी ब्लॉक कर देगा। अगर ऑयल containing waste water soil के सॉइल में अगर डाल दिया जाए तो वो सॉइल के पोर्स को भी क्लॉग कर देगा और जिसकी वजह से सॉइल वाटर को अब्जॉर्ब या फिल्टर भी नहीं कर पाएगा। So that is why oils and fats should always be put into the dustbins. What is sludge? Explain how is it treated. तो स्लज क्या होता है? जब भी हम वेस्ट वाटर को प्योरीफाई कर रहे होते हैं तो उसमें से हम क्या करते हैं, जो भी ऑर्गेनिक और सॉलिड वेस्ट होता है, जैसे जैसे कि ह्यूमन फेसेस, हम उसको सेडिमेंटेशन से नीचे वो रह जाता है और वेस्ट वाटर जो होता है वो जो है वो उसकी स्पीड हम बढ़ा देते तो that waste water rushes out and the solid waste which remain behind, which contains mainly the organic matter, that is known as sludge. अब ये स्लज को हम ट्रीट कैसे करते हैं? What we do with the sludges, हम उसको जो है एनारोबिक कंडीशंस में छोड़ देते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है, in the absence of oxygen उस पर बैक्टीरिया एक्ट करता है और उससे जो है बायोगैस रिलीज हो जाती है। तो जो बायोगैस बनती है it can be further used for generating electricity and so on. So sludge is treated how? It is treated under anaerobic conditions and anaerobic bacteria are used to decompose it and produce biogas. Next, fifth question. Name two chemicals that are used to disinfect water. तो आपने स्विमिंग पूल्स में भी सुना होगा कि क्लोरीन होता है पानी में, तो that is added because वो पानी को जो है डिसइंफेक्ट कर देता है, यानी इन्फेक्शन से हमें बचाने के लिए ही क्लोरीन ऐड होता है। So one answer is chlorine. Chlorine के अलावा ozone can also be used. तो ये दोनों ही क्या करते हैं, they are used to disinfectant what as disinfectants for water. Explain the relationship between sanitation and disease. तो सैनिटेशन अगर प्रॉपर नहीं होगा पब्लिक प्लेसेस में तो क्या होगा, uh, बहुत सारा uh, जो है water borne, air borne disease जो है वो हो सकता है। तो सैनिटेशन की कमी की वजह से ही तो डिसीज होता है। So lack of sanitation causes diseases. अगर सैनिटेशन प्रॉपर नहीं है, फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि प्रॉपर जो है टॉयलेट्स नहीं है, तो people will excrete in the open, और उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से जो है एयर में जो है uh, बहुत ही सारे बैक्टीरियाज वगैरह जो है वो पास की एयर को कंटेमिनेट कर देंगे, पोल्यूट कर देंगे, जिसकी की वजह से अगर हम उस एयर को ब्रीथ करें तो हमें एयरबॉर्न डिसीजेज हो सकता है। और अगर हम किसी रिवर बॉडी या इसके पास जाकर एक्सक्रीट करें तो वो जो है वहाँ पर वो वाटर को कंटेमिनेट या पोल्यूट कर देगा, और अगर उस वाटर को हमने कंज्यूम किया तो again we will have water borne diseases. तो अगर सैनिटेशन नहीं है तो it will lead to diseases. तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गए हों। ये सारे ही क्वेश्चंस जो है इम्पॉर्टेंट हैं इस चैप्टर के लिए, और इनमें से काफ़ी क्वेश्चंस आपको NCERT Science of class seventh में भी मिल जाएंगे। So this is the last chapter of class seventh which completes the course of class 7 science. So I hope आपको ये समझ में आया हो। Till then, thank you.